Hlw friends, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप सभी अच्छे होंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये जो वीडियो रहने वाला है ये रहेगा एंगर के इशू पे, ठीक है। I feel आप लोग बहुत सारे इश्यूज़ पे अपने काम कर लेते हैं, बट मुझे कुछ कमेंट्स में ये पूछा गया कि बहुत ज़्यादा एंगर का इशू रहता है, मतलब कभी-कभी इतना ज़्यादा कि समझ नहीं आता, चीज़ें सही होने के बजाय और बिगड़ जाती हैं, ठीक है। ये वाली चीज़ जो होती है फ्रेंड्स, एक्चुअल में ये एंगर का इशू आता कहाँ से, हम वहाँ से इस चीज़ को देखना शुरू करेंगे और इसको हील कैसे किया जा सकता है, ठीक है, इस पे काम कैसे किया जा सकता है जिससे कि आ, हमारे जो कई बार बनते काम है ना वो भी बिगड़ जाते हैं, वो चीज़ ना हो जिससे, ठीक है। क्योंकि कि एंगर का इशू एक ऐसा इशू है जो कई बार बहुत सारे इश्यूज़ को अंदर ही अंदर, भीतर ही भीतर तैयार कर रहा होता है, ठीक है। इसी के साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि जो एंगर का इशू है ये आपके भीतर आया कैसे, ठीक है, और ये किन किन चीज़ों से आपको वापस से आपके भीतर आप उसी चीज़ को रिएक्ट करने लगते हैं या उसी चीज़ को वापस से करना शुरू कर देते हैं। जब ये होता है फ्रेंड्स तो ये जो है गुस्सा ये कैस किस कारण से आता है? एक्चुअली फ्रेंड्स, आपकी लाइफ को अगर देखा जाए, आपकी क्या, मैं अगर किसी भी नॉर्मल व्यक्ति की लाइफ भी अगर देखूं तो उसकी लाइफ में जितने भी उतार चढ़ाव आते हैं, जिस भी तरह के लोग वो दुनिया में देखता है, जो जो घटनाएं उसके जीवन में घटित होती हैं, वो सब उसको जब वह जब वह उस चीज़ का ना जवाब नहीं दे पाता, मीन उस वो भीतर बोलना बहुत कुछ चाहता है, उसके भीतर बहुत कुछ है कहने को, बट उसे सुनने को कोई तैयार नहीं है, ठीक है, उसे कोई सुन नहीं पा रहा, उसको कोई समझ नहीं पा रहा, ठीक है, उसके भीतर क्या चल रहा है। तो ऐसे में क्या होता है फ्रेंड्स, वो जो गुस्सा है वो दब कर रह जाता है, वो एक लेयर बन गई, राइट। दोबारा कुछ अलग सी घटना घटी या उससे मिलती जुलती घटना घटी, तब फिर क्या हुआ, वो जो लेयर बनी थी वापस से उफान लेने लगती है और वापस से आप उसी तरीके से रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं, एकदम वियर्ड सा रिएक्ट। तो फ्रेंड्स, अब आप रिएक्ट करते हैं पुराने गुस्से को लेकर के, पुरानी दबे हुए रीजंस की वजह से जो गुस्सा आपके भीतर है उसको लेकर के। तो अब वो जो है ना उसका परिणाम बहुत गलत होता है, क्योंकि आपने तो वो इकट्ठा कर रखा था, कलेक्ट कर रखा था, लेकिन जो सिचुएशन सरफेस पे अब हुई है और उस सिचुएशन से जुड़े हुए जो लोग हैं वो नए हो सकते हैं या फिर आ, हो सकता है कि वो पुराने ही लोग हों, लेकिन वो पुरानी बात को दिल से दिमाग से निकाल चुके हों और आप उस चीज़ को अभी भी लेकर के बैठे हैं। तो क्या होता है, ऐसे में कंडीशन और ख़राब हो जाती है, क्योंकि आप तो रिएक्ट कर चुके हैं अब, ठीक है, और सिचुएशंस इतनी बिगड़ जाती है, इतनी बिगड़ जाती है कि वो जो आपका गुस्सा है ना पुराना वाला, वो सब कुछ चीज़ें बिखेर के रख देता है, ठीक है।
जैसे आ, कहते हैं ना एक आ, अगर धागा है और उसमें अगर गांठ पड़ जाए, ठीक है, तो उस गांठ को खोलना बहुत मुश्किल है और खोल जाए, अगर खुल भी जाए वो गांठ, तो उस गांठ से वो जो उसमें सिकुड़न पैदा हो जाती है, ठीक है, या उसमें जो वीकनेस आ जाती है उसको दूर करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि उस संबंध को, उस रिश्ते को स्ट्रॉन्ग करने में बहुत वक्त लगा होता है, ये चीज़ होती है, ठीक है। तो ऐसा ही होता है कुछ हमारे गुस्से के साथ कि हम अपना गुस्सा जो दबा करके रख लेते हैं वो गुस्सा बाद में बहुत गलत परिणाम देता है, ठीक है। इसलिए आ, कहते हैं ना कि वो लोग अच्छे होते हैं जो अपने भीतर दबा के नहीं रखते चीज़ों को, बोल देते हैं या रिएक्ट कर देते हैं उसी वक्त, क्योंकि कम से कम वो अंदर से एकदम हल्के हो जाते हैं, भीतर से बहुत सुकून महसूस करते हैं। लेकिन अब आपके साथ कुछ अलग होता है, आपके साथ ऐसा होता है कि कई बार आपको रिएक्ट करने का मौका नहीं दिया जाता या आप रिएक्ट करने जैसी स्थिति में होते नहीं हैं, ठीक है, ये वाली चीज़ होती है और आप उस चीज़ को रख करके बैठ जाते हैं। अब वो जो चीज़ है वो जीवन भर आपको तकलीफ़ देगी जब तक आप उस चीज़ को हील नहीं करेंगे, उस सिचुएशन को हील नहीं करेंगे, उस सिचुएशन से जुड़े हुए लोगों को क्षमादान नहीं करेंगे, माफ़ी नहीं देंगे, वो सारी चीज़ें इसलिए आपको दुखी करती हैं अब, ठीक है। वो लोग दुखी नहीं होते हैं एक्चुअल में, दुख आपको घेरता है, दुख आपको इसलिए घेरता है फ्रेंड्स क्योंकि आप उस सिचुएशन को इकट्ठा करके रख लेते हैं और वो लोग उस चीज़ से मुक्त हैं, खुद को मुक्त कर दिया उन लोगों ने, अपनी बात जो रखनी थी वो रख चुके और वो मुक्त हैं उस चीज़ से, ठीक है। और वो इसीलिए हैप्पी होते हैं, इंजॉय कर रहे होते हैं हर चीज़ को, और हम देख रहे होते हैं कि जिन्होंने हमें प्रॉब्लम्स दी, हमें कष्ट दिया, हमें तकलीफ़ दी, वो लोग खुद काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं, खुद काफ़ी हैप्पी हैं, बट हम नहीं हैं हैप्पी, है ना। इसीलिए काफ़ी लोग कहते भी हैं कि जो गलत करता है वो बढ़ता जाता है और जो गलत नहीं करता है वो गिरता चला जाता है, ऐसा होता है। लेकिन फ्रेंड्स ये मौका देते कौन है? ये मौका हम ही देते हैं। क्यों ना हम भी ये चीज़ें करें कि देखो हम यहाँ जजमेंट नहीं कर सकते, ठीक है। ये कुछ जजमेंट जो होते हैं वो डिवाइनल होते हैं, कुछ कर्मा जो होते हैं वो डिवाइनल होते हैं कि कर्मा बैगेज आप क्लियर कर रहे हैं, अगर आपके साथ किसी ने कर्मा क्रिएट किया है तो उसको भी कर्मा बैगेज क्लियर करना पड़ेगा। बट ये आप डिसाइड नहीं करेंगे कि वो कर्मा अभी वो क्लियर करेगा आपके सामने ही या बाद में या कभी आने वाले फ्यूचर लाइफ में या कभी भी बर्थ दोबारा लेगा तब वो कर्मा क्लियर करेगा, ठीक है, ये चीज़ होती है। लेकिन आप जो है आप ज़िद पकड़ के बैठ जाते हैं कि आ, उसने मेरे साथ गलत किया है तो अब उसके साथ भी अभी ही गलत हो, ठीक है, और इसी बर्थ में हम देखें उसको पेन में ये वो चीज़ इस तरीके से, ठीक है। तो इस सिचुएशन से निकलना होता है फ्रेंड्स, ये ही चीज़ें हमें ईश्वर सिखाते हैं कि ईश्वर कहते हैं कि आ, आपको अगर सुकून चाहिए, शांति चाहिए तो आपको हल्का होना पड़ेगा, ठीक है। गुब्बारा जो है वो हवा में क्यों उड़ पाता है, बलून जो है वो हवा में क्यों उड़ पाता है इतना स्वतंत्र होकर के, पक्षी जो है पंख खोल करके इतना आसानी से क्यों उड़ पाता है, बटरफ्लाइज हवा में क्यों उड़ पाती है, फेयरीज एंजल्स क्यों उड़ पाते हैं, क्योंकि वो मुक्त हैं। उन्होंने हर दर्द हर गम से खुद को मुक्त किया हुआ है, अपनी सोल को मुक्त किया हुआ है, खुद के दिल को मुक्त किया हुआ है, खुद को मुक्त किया हुआ है, बांध कर नहीं रखा। आपको पता है आप किसी सिचुएशन को अगर पकड़ के बैठ जाते हैं तो आपने उस सिचुएशन को तो अपने भीतर रखा ही रखा, उस सिचुएशन से जुड़े हुए लोगों को भी भीतर बांध करके रख लिया है, ठीक है। हालांकि आप उनके बिहेवियर्स को पसंद नहीं करते हैं, उसके बाद भी आपने उस सिचुएशन को बांध के रखने के साथ साथ उन लोगों को खुद से जोड़ के रखा हुआ है अभी भी, जो कि अब आपको क्या है तकलीफ़ देते हैं, अब आपको क्या है दर्द देते हैं, ठीक है। फिर लौट घूम करके आपको वही ड्रीम्स के ज़रिए भी सिचुएशंस दिखाई देती हैं। ये इतना भय जो है ना, ये जो फियर है, एंगर के बाद जो है लोगों के भीतर फियर उत्पन्न होता है, ठीक है। तो ये एक साइकिल है, ठीक है, इश्यूज़ की, जो धीरे धीरे उत्पन्न होती है। एंगर जब आता है तो आप फॉरगिव, जो माफ़ी होती है, माफ़ी क्षमादान जो होता है, उससे भी भागने लगते हैं कि नहीं, हम किसी को माफ़ नहीं करेंगे, हमें तो चाहिए ही चाहिए, बदला चाहिए, ठीक है। हमारे साथ गलत हुआ, अब उसके साथ गलत हो, तभी हम सुकून से बैठेंगे, तभी हम शांत बैठेंगे। ये वाली जो चीज़ है ना, इससे मुक्त होना होता है। क्योंकि देखो, गॉड अभी आप पे काम कर रहे हैं, ठीक है, आपको बनाना चाहते हैं आपका बेस्ट वर्जन, ठीक है। तो आप इस चीज़ को समझिए ना कि आपका बेस्ट वर्जन, अपडेट वर्जन तैयार हो रहा है, ठीक है, जो पहले जैसा नहीं है, और अब आप पहले जैसे बिल्कुल भी नहीं हैं, ठीक है। और अगर आप मानते भी हैं तो बिल्कुल ना माने ऐसा, अब आप पहले जैसे नहीं हैं, आपके साथ वापस से वो सब चीज़ें नहीं दोहराई जा सकती, ठीक है, क्योंकि universe आपके साथ है, एंजल्स आपके साथ हैं, सबकी ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं, सोल फैमिली की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। इवन आपके जितने भी गाइड हैं, जिन्हें भी आप फॉलो करते हैं, जिन, जिनकी भी गाइडेंस को आप फॉलो करते हैं, उन सब की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। तो आपके साथ अब वो चीज़ें दोबारा नहीं हो सकती। इस फियर से खुद को बाहर निकालिए, ठीक है, और खुद को जितना हो सके हल्का रखिए, जितना हो सके मुक्त रखिए, ठीक है। और ये जितने भी एंगर के इश्यूज आपकी अभी तक लाइफ में इकट्ठे हो गए हैं, ठीक है, अब तक जितने भी अपने ईयर्स अपनी लाइफ के जिए हैं, उसमें जो जो घटना घटित हुई जो आपको दुखी करती है, उस घटना को याद करिए मेडिटेशन के टाइम में और उसको हील कर दीजिए, ठीक है, माफ़ कर दीजिए उन लोगों को।
उन सभी कार्मिक्स को मुक्त कीजिए इन सब चीज़ों से, क्योंकि आपने बांध कर रखा हुआ है, अब वो तकलीफ़ आपको आपके ही कारण दे रहे हैं, ठीक है। वो लोग तो मुक्त हैं, उनको कोई परेशानी नहीं है सरफेस पे, और ना ही उनको माइंड के तौर पे कभी तकलीफ़ होती है, बट आपको ये चीज़ होती है, आपको ये इसलिए होती है क्योंकि आपने उन सब चीज़ों को बांध कर रखा है, उन्होंने नहीं। तो गलती तो आपकी हुई ना। अब मैं अगर किसी चीज़ को इकट्ठा करके रख लेती हूँ, अपने सेव करके रख लेती हूँ, तो वो तो मेरे लिए प्रॉब्लम है ना, दूसरे की तो कोई गलती है नहीं। उसने तो खुद को हम बोल लिया अपना जो भी उसको रिएक्ट करना था वो कर चुका उसी वक्त, बाद में रिएक्ट करने से तो कोई मतलब है नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ करनी पड़ती है। तो अपने उन्हीं एंगर के इश्यूज़ पर काम करिए, पिक्चराइज करिए मेडिटेशन टाइम में, और उनको हील करिए और माफ़ करिए सबको, ठीक है। आप जज मत बनिए, आप जज मत करिए किसी को, ठीक है। आपका जजमेंट आएगा, डिवाइन देने को तैयार हैं, ठीक है, डिवाइनल टाइम पे, बट आप दूसरे के जज बनने की अगर कोशिश करेंगे तो ये चीज़ आप गलत करेंगे, ठीक है। आप किसी के भगवान नहीं बन सकते। जजमेंट करने का काम भगवान का है, ईश्वर का है, ठीक है। आप किसी के जज नहीं बन सकते। किसका कर्मा कब किसको वापस मिलेगा ये आप तय नहीं कर सकते, ठीक है। आप इस जर्नी में क्यों लाए गए ये आप नहीं जानते थे, लेकिन आप लाए गए, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं फ्रेंड्स जो डिवाइनल टाइम पे चलती हैं, उनको आप मुक्त रखिए, ठीक है। अपने ईश्वर को मुक्त रखिए, अपने ईष्ट को मुक्त रखिए, अपने डिवाइन मैस्कुलाइन को मुक्त रखिए, अपने divinefeminine को मुक्त रखिए, ठीक है। मुक्त रहिए, ठीक है। जब भी आप किसी से लव में भी होते हैं या किसी भी रिश्ते में जुड़े होते हैं तो उस रिश्ते को मुक्त कर दीजिए, ठीक है। अगर आप मुक्त कर देंगे तो आप खुद देखेंगे, खुद पाएंगे कि आप कितना हल्का महसूस कर रहे हैं, इतना खुश महसूस कर रहे हैं, ठीक है। सोल, माइंड, बॉडी लेवल पे बहुत खुश और सुकून, शांति महसूस कर रहे हैं। बांधने से चीज़ें बिगड़ती हैं, ठीक है। और जब आप अगर किसी चीज़ को मुक्त कर देते हैं तो अगर वो चीज़ आपकी ही है तो वो लौट कर आप ही के पास आएगी, और अगर वो आपकी नहीं है, आपके हक में नहीं है तो, और आपके लिए बेस्ट नहीं है वो चीज़, आपकी लाइफ के लिए बेस्ट नहीं है, तो universe, universe प्रॉपर जिस भी तरीके से हो सकेगा वो आपको दूर कर देंगे उस चीज़ से, क्योंकि वो आपका कोई भी नुकसान नहीं कर सकते, वो आपके रियल पेरेंट्स हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको समझ के चलना होगा। अपने एंगर के इशू पे काम कीजिए, जितना ज़्यादा हो सके एंगर के इशू पे काम कीजिए। फ्रेंड्स, ये एक दिन का काम नहीं है, मुझे पता है। आ, कुछ आ, दिन लग जाते हैं इसमें, वीक, वीक भी लग जाते हैं, पंद्रह दिन भी लग जाते हैं, ठीक है। टाइम लग जाता है, बीस बीस दिन लोगों को लग जाते हैं हील करने में, क्योंकि काफ़ी पेनफुल सिचुएशन रहती है हील करने में भी।
आसानी नहीं होती, बट मैं एक ही चीज़ कहूँगी, सेशन से मुक्त रखिए खुद को, ठीक है? खुद से काम करिए, आपको बिलीव होगा, आपको विश्वास होगा कि आप हल्का महसूस कर भी पा रहे हैं या नहीं, आप हील हुए भी हैं या नहीं, ठीक है? तो जो भी चीज़ आप किसी पे डिपेंड ना रहें, अपने काम को खुद करिए, ठीक है? सीखिए। जो लोग सेशंस में बिलीव करते हैं, ठीक है, अगर आप में से कोई भी सेशंस में बिलीव करता है तो वो बिलीव ठीक है फ्रेंड्स आपका, मैं गलत आपको नहीं कहूँगी, लेकिन फ्रेंड्स अगर आप खुद करेंगे तो आप समझ पाएंगे कि आप हील हुए भी हैं या नहीं हुए हैं, ठीक है, आप मुक्त हुए भी हैं या नहीं हुए हैं उस दर्द से, उस पेन से, उस एंगर के इशू से, ठीक है। तो अपने इश्यूज़ पे खुद काम करिए, खुश रहिए, हैप्पी रहिए। और एंगर का इशू है तो फ्रेंड्स अपना पूरा ध्यान रखिए, पानी खूब ज़्यादा पिए, डिहाइड्रेशन से बचें, ठीक है। ध्यान रखें अपना, अच्छा खाएं, अच्छा पिएं, खुश रहें, हैप्पी रहें।